Azadi Bachao news channel में सभी दर्शकों का स्वागत है। सोलापुर शहर एक ऐसा शहर जहां पर बहुत सारे युवा अक्सर जो है कुछ ऐसा कार्य करते हैं जिसकी वजह से जो है सोलापुर शहर काफ़ी पूरे राज्य में हमारा फेमस है। एक, एक ऐसे व्यक्ति आज हमारे स्टूडियो आए हैं जो कि डॉक्टरी क्षेत्र के अंदर जिन्होंने बहुत ही कम समय में मात्र जो है 25 साल एक ऐसे यंगेस्ट डॉक्टर हैं जो सोलापुर शहर में खासकर जो पैरालाइज पेशेंट होते हैं उनका ट्रीटमेंट करते हैं। ऐसे बहुत सारे भी हैं जिनसे हम जानने की कोशिश करेंगे। ये डॉक्टर, डॉक्टर स्वप्निल हरेरे जो कि एम डी डी एम एच हैं, जो herbal and ayurvedic medicine manual therapy के डॉक्टर माने जाते हैं। यानी कि एक ऐसे डॉक्टर जो शरीर में बहुत सारी जगहों पर दर्द होता है जिसको जो है ये अपने ट्रीटमेंट के ज़रिए जो है लोगों को अच्छा कर दें। सर, सबसे पहले azadi bachao news चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सर, ये बताएं सर कि इस इलाज, ये जो लोगों को पेन होता है इसका आप इलाज किस प्रकार करते हैं?
देखो, इलाज का थेरेपी अलग-अलग रहता है, जिसमें, अ, हम देखते हैं कि हड्डियों के बीच में दर्द रहता है, किसी के मसल्स में दर्द रहता है, मांसपेशी में दर्द रहता है, किसी के नसों में दर्द रहता है। उसके हिसाब से हम थेरेपी अलग-अलग देते हैं और उसके हिसाब से हम हर्बल मेडिसिन देते हैं। जिसमें, अ, कॉमनली जो आते हैं वो एक्सीडेंट के बाद जो केसेस होते हैं, उसके बाद, अ, ठंड बढ़ने से जो केसेस बढ़ते हैं, जो पेन्स के केसेस बढ़ते हैं, उसमें सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस होता है, उसके बाद लंबर स्पॉन्डिलाइटिस होता है, एंकोलाइजिंग स्पॉन्डिलाइटिस होता है। उसके बाद हम बोलते हैं कि मणके की चकती सरकती है, मणक्याची गादी सरकते काही वेळेस। तशाच पद्धतीनं आपण जर पाहिलं तर पॅरालिसिसचे पेशंट असतात, पार्किन्सन्सचे पेशंट असतात, वो छोड़ के फ्रैक्चर के पेशेंट रहते हैं अलग-अलग, जिनको हड्डियों के बीच में दर्द बहुत रहता है। और उससे ज़्यादा ही पेशेंट रहते हैं जो, अ, कमर में दर्द, सीने में दर्द, अ, हाथ में दर्द, जो फ्रोजन शोल्डर रहता है, मतलब हाथ उठा नहीं सकते, पैर नीचे नहीं रख सकते। इस सारे पेशेंट से लेके छोटे से दर्द से लेके पैरालिसिस तक सारे पेशेंट मेरे पास आते हैं और सारे पेशेंट, अ, अच्छे होके चले जाते हैं।
सर, जिस प्रकार से आपका कहना है कि ये पिछले आप ढाई साल से इस फील्ड में, तो इस वक्त जो है ढाई साल के पीरियड में तो ढ-, एक डेढ़ साल तो ऐसा चला गया जिसमें जो है कोविड का पीरियड था, तो आपने जो है कोविड पेशेंटों का भी ट्रीटमेंट किया है क्या?
कोविड पेशेंटों का ट्रीटमेंट से ज़्यादा कि कोविड पेशेंट जो पोस्ट कोविड पेशेंट थे, जो कोविड जिनको होके चला गया था, देखो, अ, जो सेकंड वेव थी उनमें डेथ रेट ज़्यादा था, उसके हिसाब से, अ, डर भी ज़्यादा बैठा था सेकंड वेव में पिछले साल। और उसी दौरान के बीच में जब, अ, तरह-तरह के, अ, जो इंजेक्शन्स रहते थे, तरह-तरह की दवाई के बीच से, और जो मानसिक खच्चीकरण हुआ था पेशेंटों का ज़्यादा से ज़्यादा, उनके हिसाब से कम से कम सोलापुर में मैंने कम से कम जो 50 लोग ऐसे थे, 50 से ज़्यादा ही लोग, जिनको लोअर बॉडी नमनेस ज़्यादा था, मतलब चल नहीं पाते थे वो कोविड के बाद में, उन लोग अच्छे से चल रहे हैं, अ, जो पाँव में दर्द रहता था वो भी चला गया। देखो कैसे रहता है कि पैरालिसिस पेशेंट अलग और लोअर बॉडी नमनेस पेशेंट अलग रहते। देखो कि एक पूरा महीना आईसीयू में रहना और एसी चालू रहता है, मतलब कोई मूवमेंट नहीं रहती बॉडी की। जितना अपनी बॉडी मूवमेंट नहीं करेगी उतना वो जकड़ के रखती बॉडी खुद को। तो बॉडी को रिलैक्स करना उसकी टाइप की थेरेपी, और बॉडी के जो नस रहते वो अच्छे से चलना, उसमें ब्लड सर्कुलेशन होना, उसकी अलग थेरेपी रहती। उसके हिसाब से हम थेरेपी दे के लोगों को अच्छा इफेक्ट पड़ा है सोलापुर में। और ये बात ज़रूर बोलना चाहूँगा कि कोविड के दौरान जो पेशेंट थे उनके साथ जो हम, मैं योगा का, योगा साइंस में मेरा एमडी कंप्लीट हुआ है। जो योगा साइंस मन, मतलब कि योगा कि कैसे करना चाहिए, उसके बेनिफिट्स क्या होते हैं। इसी साल और पिछले साल को मिलाकर हमने ढाई सौ से ज़्यादा ऑल ओवर इंडिया में लेक्चर्स लिए हैं। जब कोई इमरजेंसी आती है, नहीं तो किसी को जकड़न होती है मसल्स में, नहीं तो देखो किसी को कुछ उठाने जाता है तो तकलीफ़ होती है, उसमें कैसे हैंडल करना चाहिए उस पेशेंट को, उसके हिसाब से बात हमारा देखो हमारा इंडियन डाइट जो है उसमें प्रोटीन की कमतरता बहुत कम रहती है और हम जो खाने में बहुत शौकीन लोग हैं इंडियन लोग, लेकिन वो पूरी तरह से सप्लीमेंट्री डाइट और जो शरीर को अच्छा लगना चाहिए वो खाना नहीं मिलता हमें। तो खाना कैसे खाना चाहिए लोगों के बीच में। अब जेंट्स देखोगे तो जेंट्स के बीच में जो हड्डियों का तकलीफ़ रहती, नसों की तकलीफ़ रहती। लेडीज़ को देखोगे तो लेडीज़ के हिसाब से उनमें थायराइड की तकलीफ़ रहती, वज़न बढ़ने की तकलीफ़ रहती, वज़न बढ़ने के बाद उससे तकलीफ़ और बढ़ती लेडीज़ों को। उस सब का इलाज हम करते हैं और उस सब के लेक्चर भी देते हैं अच्छे से। कम से कम आज तक ढाई सौ लेक्चर कंप्लीट हुए हैं ऑन द स्पॉट और ऑनलाइन लेक्चर्स मिला के, जिसमें ऑल ओवर इंडिया भी लेक्चर्स कंप्लीट हुए हैं मेरे। और ऐसे ही चलता रहा है आज तक। कम से कम सौ से ज़्यादा ऊपर पैरालिसिस के पेशेंट ठीक हुए हैं और चलने लगते हैं। उनकी दुआओं से सब अच्छा चल रहा है।
सर, जिस प्रकार से जो है महिलाओं को सबसे ज़्यादा जो शिकायत होती है बैक पेन की, तो महिलाओं को बैक पेन की जो शिकायत होती है उसको नॉर्मल अगर वो घर पर भी अगर कुछ करते हैं तो एक ऐसा छोटा मोटा हमारे दर्शकों को एक उपाय बता दे ताकि वो बैक पेन से राहत पा सके।
देखो, महिलाओं में बैक पेन की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा रहती है, हम सभी को मालूम है। बैक पेन होता कब है? जब आप सामने झुक के ज़्यादा काम करते हो, ठीक है, नहीं तो आपके कोई पिछला कोई इंसिडेंट हुआ हो जिसकी जैसे कि आप गिरे हुए हो, नहीं तो आपको तकलीफ़ पहले से है, जैसे कि आपके हड्डियों के बीच में गैप है, नहीं तो हड्डियों में तकलीफ़ है आपके, उसके हिसाब से दर्द रहता है। अगर आज दर्द है, कल ही दर्द चालू हो गया, आज दर्द खत्म होता है तो आप थोड़ा फार एक्सरसाइज करोगे तो दर्द खत्म हो जाता है, लेकिन दस दस साल से रहता। देखो कोई भी मेडिकल साइंस में देखते हो बोलते हैं तो डेढ़ साल दो साल से ज़्यादा अगर कोई डिसीज़ रहा, नहीं तो कोई दर्द रहा तो उसे क्रॉनिक डिसीज़ बोलते हैं, जो मराठी में बोलते हैं ना जुनाट रोग है, तो जुनाट रोग रहता, उसके हिसाब से थोड़ा दर्द देर लगती लेकिन दर्द कम होता। अगर कमर का दर्द है तो दो तीन चीज़ें करना कि थोड़ा हम घर बैठे सेक ले सकते हैं, गरम सेक जो रहता है जो उसके बाद हम सामने ज़्यादा नहीं झुकना चाहिए। देखो सामने झुकने से क्या रहता है कि एक तो हमारी जो स्पाइन रहता है बहुत फ्लेक्सिबल रहता है, स्पाइन, अ, हम सोचते हैं कि स्पाइन एक ही होता है, लेकिन उसमें फाइव टाइप्स होते हैं, जैसे कि सर्वाइकल, थोरेसिस, सैक्रम, लंबर और कोकैक्स। ऐसे जिसमें सर्वाइकल बोले तो मान की हड्डियाँ रहती हैं, अ, पीठ की हड्डियाँ जो रहती हैं, और कमर की हड्डियों में लंबर रहता है। ज़्यादा से ज़्यादा जो स्पॉन्डिलोसिस के प्रकार रहते हैं वो लंबर स्पॉन्डिलोसिस के प्रकार रहते हैं। एल थ्री एल फाइव के बीच में नस फंसी रहती है, नहीं तो चकती, अ, जो गैप बड़ा रहता है, चकती सरकती है, वैसे प्रमाण ज़्यादा रहते हैं। उसके हिसाब से दर्द वेरीफाई करते हैं कि कितना दर्द है, कम है, ज़्यादा है। अगर कम है तो घर बैठे आप सेक लेके, नहीं तो सामने मत झुकना, थोड़ा सा एक्सरसाइज करके आप कम कर सकते हो, लेकिन ज़्यादा दर्द रहेगा तो आपको, अ, हंड्रेड परसेंट आपको डॉक्टर के पास जाना ही चाहिए।
सर, जिस प्रकार से जो है आजकल छोटे-मोटे जो युवा होते हैं, खासकर उन लोगों में देखा गया है कि उनके निचले हिस्से में, मतलब थाइज़ में सबसे ज़्यादा जो खासकर जिम वगैरह करते हैं लड़के लोग, उन लोगों को थाइज़ में बहुत सारा प्रॉब्लम आता है। वो लोगों की एक्सरसाइज करते वक्त जो है उनकी नस वगैरह दब जाती है, तो उसके लिए फर्स्ट एड इलाज वो क्या करें?
देखो, अ, एक्सरसाइज करते समय एक देखो कि हम पढ़ाई में स्कूल जाते हैं, ऐसे नहीं कि हम खुद जाके सीखते हैं, उधर टीचर रहते हो हमको सिखाते हैं। तो पहली बात है कि जिसको पता है उसके पास ही जाके पढ़ लो या सीख लो, जिम या कुछ भी हो, नॉलेज भी आप ले लेते हो तब। देखो, जब ट्रेनर रहता है, कभी किसी, कोई भी ट्रेनर रहे सोलापुर में रहे, महाराष्ट्र में, इंडिया में रहे, कभी किसी को गलत नहीं बताएगा, ठीक है, क्योंकि वो उसका स्टूडेंट है और उसका गुरु है। मैं भी ट्रेनर हूँ, मैं भी पिछले छः साल से जिम देखता हूँ। लेकिन देखो, आप जब थाइस करते हो या कोई भी एक्सरसाइज करते हो, ऐसे नहीं कि सिर्फ थाइस में, अ, इंजरीज होती है। जब आप कोई भी एक्सरसाइज करते हो तो आपके बॉडी में ना थोड़ा ना थोड़ा खाना अंदर होना चाहिए, मतलब आपके बॉडी में ना प्रोटीन थोड़ा कार्ब्स होना चाहिए, इसलिए, अ, जिम जाते वक्त थोड़ा खाने खा के जाना चाहिए। ये क्यों? क्योंकि जब आपके बॉडी में जब, अ, खाना ही नहीं रहता, आपके बॉडी में जब वाटर ही नहीं रहता, तो आपकी बॉडी डिहाइड्रेट हो जाती है और उसकी वजह से क्रैम्प्स ज़्यादा आते बॉडी में। पानी बहुत कम पीते आज के युवा, अ, लड़की लड़के बहुत कम पानी पीते, उसकी वजह से क्या रहता है कि, अ, पसीना जितना ज़्यादा आता है उतना वो क्रैम्प्स बढ़ते रहते हैं, मतलब पसीना पूरा खींच लेता है तो बॉडी पूरी डिहाइड्रेट हो जाती है और उसके वजह से क्रैम्प्स ज़्यादा आते हैं। अभी उस टाइम क्या कर सकते हैं, उस टाइम क्रैम्प्स ना आने के लिए थोड़ा पहले, अ, वर्कआउट के पहले हमें वार्म अप करना चाहिए और वर्कआउट के बाद हमें स्ट्रेचिंग करना चाहिए। ये हर किसी को पता होना चाहिए कि अगर किसी को तकलीफ हुई तो डॉक्टर के पास आओ, उनके साथ शेयर करो आपकी कौन सी तकलीफ है, कि जकड़न ऐसी होती है, क्रैम्प्स आते हैं, ऐसे आते हैं। हंड्रेड परसेंट हम रहे, कोई भी रहे डॉक्टर, वो हंड्रेड परसेंट उसका इलाज कर देगा।
फ़िलहाल वक्त डॉक्टर स्वप्निल सर, आप जो है पैरालिसिस को छोड़कर और किन-किन का ट्रीटमेंट अभी फ़िलहाल वक्त चल रहा है आपके पास?
देखो, अ, अ, ये एक अच्छी बात बोलना चाहूँगा मैं कि जो नीज़ के जो सर्जरी रहती है, पूरे इंडिया में हम देखते हैं कि नीज़ की सर्जरी अब एक 50 एज के होने के बाद बढ़ती रहती है, दर्द बहुत, बहुत बढ़ता रहता है। लेडीज़ में तो, लेडीज़ में तो 40 के एज के बाद तो तकलीफ बहुत ज़्यादा बढ़ती है बोन्स के बीच में। तो आज तक मेरे ऐसे 150 भी ज़्यादा पेशेंट हुए सोलापुर में, पूरे महाराष्ट्र में, कि जिनको, अ, उस सर्जरी से मैंने बचाया है। मतलब नसों का जो दर्द रहता है, घुटनों का दर्द रहता है, मसल का दर्द रहता है, बोन का दर्द रहता है, उससे बचाया है, उस इलाज करके उनको अच्छा किया है, उसकी वजह से उनको सर्जरी की ज़रूरत नहीं है। आप देखो, अ, सर्जरी हर किसी को अफोर्डेबल नहीं होती। हम तो बहुत खर्च भी बहुत जाता है, कम से कम 5-6 लाख रुपए खर्च लगता है। जिसको ज़रूरत है उसे करना ही चाहिए, क्योंकि बड़े डॉक्टर रहते हैं, उनको सीनियर डॉक्टर सब मालूम रहता है कि कैसा रहता है, क्या रहता है, और सब ये कैसे रहता है, मेडिकल फील्ड एक्सपीरियंस पे डिपेंड रहती है। क्योंकि मेरे आप 2.5 साल ही हुए, लेकिन कम से कम हज़ार से भी ज़्यादा पेशेंट, अ, का इलाज हुआ है, इसलिए एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा आ रहा है। और <clears throat> जो हड्डियों के बीच में आपके दर्द बोला आपने कि घुटनों का जो दर्द है, देखो कैसे रहता मालूम क्या कि, अ, हमारे बॉडी में, ठीक है, एक दो टाइप के हम लोग ड-, डिप-, अ, देखते हैं कि एक हमेशा बैठे रहते हैं, एक हमेशा काम करते रहते हैं। तकलीफ दोनों में भी होती है, एक को बैठ बैठ के तकलीफ होती है, एक को हार्ड वर्क कर करके तकलीफ होती है। मतलब घूमना, चलना, झुकना, काम करना, इसकी वजह से तकलीफ होती है। और एक ऐसा रहता है कि आदमी बैठा ही रहता है, उसकी वजह से तकलीफ होती है। तकलीफ तो दोनों में ही है, ठीक है, लेकिन कम करने के वास्ते हमें थोड़ा फारा तो बॉडी का मूवमेंट करना चाहिए, इसलिए हम थेरेपी करते हैं। थेरेपी में क्या रहता है, अब हमारी थेरेपी जो रहती है वो मैनुअल थेरेपी और नेचुरल थेरेपी में आती है। इस मैनुअल नेचुरल थेरेपी में हम क्या करते हैं कि एक्यूप्रेशर के हिसाब से नसों पे दाब दे के जो ब्लड सर्कुलेशन होता है वो अच्छे से करता है। देखो, अ, कैसे रहता है कि कम से कम डेढ़ दो हज़ार पॉइंट्स हैं जो पूरी बॉडी के ऊपर रहते हैं नसों के, जो अच्छी तरह से काम करते हैं। और जब नेचुरल थेरेपी की ट्रीटमेंट चल रही थी तो हम कौन सी भी दवाई या गोली नहीं देते। ऐसे होती कि एक दिन में 10 किलोमीटर चलते, जितना आपको होता है उतना चलो, अपने सेहत के हिसाब से चलो, ना कि दूसरों के हिसाब से चलना।
सर, जिस प्रकार से आपके कार्य को देखते हमने सुना है कि राज्य सरकार और पत्र, कुछ पत्रकारों ने जो है आपको इस कार्य को देखते हुए आपको सम्मान किया है, वो क्या है ज़रा दर्शकों को बता दें।
4 जुलाई को, अ, मुंबई में एक कार्यक्रम हुआ था जो महाराष्ट्र राज्य शासन और महाराष्ट्र राज्य मराठी पत्रकार संघ के तरफ से लिया था। उसमें महाराष्ट्र से सिर्फ 26 डॉक्टरों को चूज़ किया था, जिसमें मैं सोलापुर से सबसे यंगेस्ट था। सोलापुर में अ-, अकेला ही था। अ, ये पुरस्कार मेरे को क्यों मिला, क्योंकि, अ, पिछले 2 सालों में मैंने 250 भी ज़्यादा लेक्चर लिए कोविड के ऊपर, या कि थोड़ा डाइट के ऊपर, थोड़ा सेहत कैसे अच्छे रखे उसके ऊपर। उसके बाद, अ, जो पेशेंट थे लोअर बॉडी नमनेस के थे, पैरिस के पेशेंट थे, उनको घर जाके इलाज किया, उनको अच्छा किया।
आज मैं ये बताना चाहता हूँ कि मेरे पास सिर्फ सोलापुर के पेशेंट नहीं रहते। अभी भी देखूँगा तो सुबह से मैंने, अ, सांगोला, मंगलवेड़ा इधर से भी पेशेंट आते रहते हैं, नांदेड़ से पेशेंट आते हैं, इवन पूना मुंबई से पेशेंट आते हैं। और ये छोड़ो कि महाराष्ट्र की बात, कर्नाटक, हुबली, गुलबर्गा, इधर तक तो हैदराबाद, सिकंदराबाद से भी पेशेंट आते रहते हैं। देखो, आप जब अच्छे काम करते हो, किसी को अच्छे इफेक्ट पड़ता है तो वो एक दूसरे को बताते जाते हैं और, अ, जैसी दुआ उनकी मिलती है उनकी वजह से ये पुरस्कार मेरे को मिला था। वो था कि, अ, जो कोविड के बीच के दौरान जिन्होंने डॉक्टरों ने अपना जी जान लगा के जो कोशिश करते हैं, जो पत्रकार हैं, जो समाज सेवक हैं, उनमें ये डिवाइड किया था और उस 26 लोगों में मैं अकेला था सोलापुर से। वो, अ, उसी दौरान महाराष्ट्र के आरोग्य मंत्री माननीय राजेश टोपे थे, पूर्व सीएम और अभी के विरोधी पक्ष नेता माननीय देवेंद्र फडणवीस जी थे और सेंट्रल मिनिस्टर माननीय रामदास जी आठवले थे। इनके बीच में मेरा सम्मान हुआ था और वो एक अच्छी अचीवमेंट थी मेरे लिए। और यही मानता हूँ हमेशा कि ये सब पेशेंट की दुआएं रहती हैं, क्योंकि मेरे पास बच्चे से लेके बूढ़े तक, आप यकीन नहीं करोगे, मेरे पास 95 साल तक पेशेंट है, मतलब 95 साल के पेशेंट रहते, 94, 95 साल तक के। तब कि जब चलना नहीं आता तब उनको जब हम चलाते हैं, देखो कैसा रहता कि, अ, जब एक बच्चा चलने लगता है तब जैसा वो, अ, आनंद जो मिलता है हमें, वैसा ही आनंद हमें वो, अ, बुढ़ापे में चलने से मिलता है पेशेंट। वही उनकी दुआ से सब अच्छा चल रहा है।
ये बहुत ही गर्व की बात है कि सोलापुर शहर में एक ऐसे युवा डॉक्टर हैं जो कि herbal ayurvedic medicine manual therapy के ज़रिए अपने राज्य लेवल पर इतना नाम कमाए, जिसको देखते हुए जो है राज्य सरकार की ओर से जो है उनको सम्मानित किया गया। सर, एक कोई ऐसा पेशेंट जो इम्पॉसिबल केस था आपके सामने, लेकिन आपने उसको पॉसिबल कर दिया।
ऐसे बहुत सारे पेशेंट हैं। अ, देखो क्या हुआ था, अ, एक पिछले साल का ही पेशेंट था, अ, शायद 88 इयर्स ओल्ड होगा, लेडीज़ थी। वो नानी को, वो दादी थी, वो दादी को, अ, पोस्ट कोविड हुआ, कोविड हो के चला गया था और बिल भी बहुत आया था, आपको मालूम है कैसे चल रहा था बीच में, क्योंकि हम कुछ नहीं कर सकते थे। पेशेंट के जिस हिसाब से ट्रीटमेंट चाहिए उस हिसाब से बिल भी ज़्यादा आते थे और बिल भी ज़्यादा हुआ था और पेशेंट को चलना नहीं आता था। पूरे ढाई साल से वो पेशेंट पैरालिसिस भी था, पहले से पार्किंसन था, हाइपोथायरॉयडिज्म था, शुगर लेवल भी ज़्यादा थी। तब उनको घर जाने को लेकर जाने को बोला, मतलब हॉस्पिटल से घर लेकर जाने को बोला, अब कुछ नहीं हो सकता ऐसे बोला था। लेकिन उनके घर वालों ने मेरे को, अ, कांटेक्ट किया, हमने ट्रीटमेंट चालू कर दी। देखो मैं यही बोलना चाहूँगा कि कोई किसी डॉक्टर किसी से बड़ा नहीं होता, किसी से छोटा नहीं होता। हर डॉक्टर एक, अ, भगवान रूप होता है, खुदा का रूप होता है। लेकिन हम जब ट्रीटमेंट करते हैं ना, तब हमने, अ, हमको सिर्फ एक ही मालूम रहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो तकलीफ़ रहती है वो मेंटली तकलीफ़ ज़्यादा रहती है।
जो आदमी रहता है वो दिमागी रूप से ही अंदर से अंदर खच्चा हुआ रहता है, खच्चीकरण हुआ रहता है उसका। तो उसी रूप से हम काउंसलिंग करके, जो मराठी में बोलते हैं ना समुपदेशन, जो हम बोलते हैं, जो बोलते हैं ना बोलने से मन हल्का होता है, तो उस पेशेंट से बोल के समुपदेशन करके काउंसलिंग रोज का, उसका थेरेपी, उसको कोई भी दवा नहीं दे के वो 88 इयर्स ओल्ड दादी अब अच्छे से चलती है, अच्छे से वो, अ, सब अपने अपने काम करती है। अब कम से कम छः महीना हो गया कंटिन्यू ट्रीटमेंट चालू है। वैसे बहुत सारे पेशेंट हैं, 92 इयर्स ओल्ड के पेशेंट है मेरे पास जो, अ, पूना से आते हैं। और, अ, जो बच्ची में रहते हैं, अब पिछले साल एक बच्ची थी जो नॉक नीज थे, मतलब जो नीज जो रहते हैं वो बेंड रहते हैं ऐसे, उनको ट्रीटमेंट करके अच्छा चला है उनको। उसके बाद, अ, कोई ऐसे पेशेंट रहते हैं कि जो 10-10 साल 15-15 साल ट्रीटमेंट लेते हैं तभी कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। जो लंबर स्पॉन्डिलोसिस जो रहता है, मतलब लंबर के बीच में गैप रहती है, लंबर जो बोन रहते हैं, हड्डी रीढ़, रीढ़ के हड्डियों के बीच जो बोन रहते हैं उनके बीच में बहुत सारी तकलीफ रहती है। कई पेशेंट ऐसे रहते हैं जिनको हाथ लगाते ही ठीक हो जाते हैं, कई पेशेंट ऐसे रहते हैं जिनको 10 दिन 15 दिन की ट्रीटमेंट लेना ज़रूरी होता है, तो वो पेशेंट देख के वो खुशी अलग से मिलती है।
तो ये थे हमारे डॉक्टर स्वप्निल, जो कि सोलापुर शहर में रहकर बहुत सारे ऐसे इलाज जो कि इम्पॉसिबल को पॉसिबल बनाए हुए हैं। तो सर, लोगों से आखिरी मैसेज क्या देना चाहेंगे, खासकर सोलापुर वासियों के लिए और हमारे महाराष्ट्र राज्य के लिए?
देखो, मैसेज तो मैं यही देना चाहूँगा कि हमारे जो पूर्व राष्ट्रपति थे डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम, उन्होंने बोला था कि 2020 तक भारत महासत्ता बनेगा। अब 2022 चल रहा है खाली देखो, लेकिन कैसा है कि जब वो बोले थे ना तब, अ, अराउंड 30% से ऊपर हमारे, अ, भारत में युवा लोग थे। अब, अ, कम से कम मेरे हिसाब से 40% 50% के ऊपर युवा लोग हैं। देखो, युवा जो है हमारे भारत देश में जो, अ, है वो हमारे भारत देश की वो पीढ़ी का वो एक, अ, स्तंभ है। मतलब वो अगर स्ट्रांग रहेगा तो भारत देश हमारा स्ट्रांग रहेगा, हमारा इंडिया स्ट्रांग रहेगा। देखो कि वो अलग, अ, अगर वो कहीं, अ, खच्चीकरण हो रहा है उसका, नहीं तो किसी में तकलीफ में है वो, तो हमारा भारत देश कभी नहीं आगे बढ़ेगा, कोई भी युवा हो तो। तो हमारे युवा में उसके बाद हमारे जो एजड लोग हैं, हमारे माता-पिता जैसे लोग रहते हैं, हमारे दादा-दादी जैसे लोग रहते हैं, उनको सिर्फ यही बात कहना चाहूँगा हर किसी को कि थोड़ा फार बॉडी के मूवमेंट्स करो, चलना चालू करो, योगासन चालू करो, जो जितना होता है उतना वर्कआउट बॉडी का होना चाहिए।
तो ये थे हमारे साथ सोलापुर शहर के herbal ayurvedic medicine manual therapy के डॉक्टर स्वप्निल सर, जिन्होंने सोलापुर शहर के अंदर बहुत ही कम समय में अपनी पकड़ बना ली है। मैं चाहूँगा कि यहाँ पर खासकर ऐसे पेशेंट्स जाए जिनका बहुत सारा बैक पेन हो या बहुत सारी पैरालिसिस की शिकार हो। तो सर, azadi bachao news चैनल में बात करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर।
धन्यवाद सर, जय हिंद।